नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल आल इंडिया स्टूडेंट पर जी यहां दोस्तों वीडियो रिजल्ट से लेटर बहुत बड़ी अपडेट आ चुकि यह 100% आपको पूरूफ के साथ दिखाऊंगा उससे पहले आपसे एक बात बताना चाह है यहां दोस्तों आप सभी देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है यूपी वीडियो रिजल्ट 2019 इस एक्सपेक्टे टो बी आउट इन मार्च 2018 फॉर यूपी टीपल सी वीडियो वीडियो ग्राम पचायत अधिकारी एक्जाम दौतर प्रदी सब कॉडिनेंट सर्वेस से आइगी जो आप में से जो लोग पूछ है तो सब दिहान से देख लिए वीडियो के स्किप्ट ना करिएगा आपको एक एक जानकारी दिखा दिता हूं जो रिलीज हुई है यहां पर देखिए आपको ऑफिशल साइट पर रिजल्ट देखने की मिल जाएगा अगर आप हमा यहां पर देख सकते हैं यूपी वीडियो रिजल्ट नाइटीन इन लिंक इन एक्टिव अब यहां पाड़ देते हैं क्या है यूपी तिरवाल सी हैस रिलीज्ट यूपी ग्राम पंचायथ अथकारी रिक्विट्मेंट 2018 नोटिफिकेशन फॉर्ट टोटल वन थाजन समाज कल्यान परिकर्स ठीक है दा रिटन डाइटन एक्जाम वेज्टेशन फॉर्ट यूपी यूपी वीडियो रिजल्ट इस पंडें एक्सपेक्टेट टू बी आउट एनी टाइम सून दोस्तों यह जानकारी आप देख लीजे यहां पर लिखाओ एक्सपेक्टेट हो जैसे ही अभी अभी टाइम हो रहा मान लीजे 8 बजे की लगभब हो रहा यह भी ज़रूरी है कि जो आपका रिजल्ट हो 8 बजे के मतलब साड़े 9 बजे मतलब यह कभी भी रिजल्ट हो सकता इसका कोई जहनकारी नहीं आ रही है आपको अपडेट पढ़ा देता हूं लिखा हुआ एक्जाम डेट हुआ तो जो वह वह था 22 दिसंबर को ठीक है और जो रिजल्ट डेट है मार्च देरा ठीक है यहां पर मार्च देरा मतलब आपके दो तीन दिन के अंदर आपका रिजल्ट आने वाला है अब कट आफ की बात कर लेते हैं आपको पीवेस यह की जो कट आफ दिला दिखा देता हूं मैं तो जो 2016 होई थी ठीक है उसमें देखिए रिटन में यह आई थी ठीक है और इंटर्वियो की मिला के फाइनल कट आफ बनी थे 78 70 यह तो यहां पर सबसे बड़ा जो बदला हुआ हुआ हो इंटर्वियो हटा दिया गया है जो आपका कट आफ फाइनल बनेगा अगर आप लोग ने हमाई चैनल पर कट आफ की वीडियो नहीं देखिए तो वह जाकर देख लीजिए हमाई चैनल पर पड़ी हुई है ठीक है दोस्तों अब बात कर लेते हैं आगे क्या है यहां पर देखिए रिक्विट्मेंट जो आप थी जो को दिखा देता हूं यहां पर वेकैंसी आपकी जो लोग को पता भी है कि 19,000 पर बहुत सारी एक्जाम हुए थे कम से कम 22-24 लाग तक के भी फार्म भरे गए थे ठीक है अपडेट भी देख सकते हैं आपको मैंने कन्फर्म कर दिया जो आपका रिजल्ट है वह मार्च में आ